नमस्कार। केतु 18 महीने के लिए मकर राशि में क्या प्रभाव डालते हैं? केतु एक रहस्यमयी ग्रह है। राहु और केतु दोनों आमने सामने राशि में लग्न चार्ट में रहते हैं। केतु तुला राशि में बैठे हैं, वह अपनी वक्री चाल, उल्टी चाल चलने वाले हैं। वो कन्या राशि में में जाएँगे। नवम भाव से भाग्य भाव में बैठने वाले राहु और केतु ग्रह का बारहवें राशियों में से कोई भी राशि अपना राशि नहीं होता। जिस घर में बैठते हैं वो उसी को अपना राशि मान लेते हैं। केतु हमारे जीवन में दसम भाव में बैठकर क्या नुकसान, क्या लाभ, इसके बारे में चर्चा करते हैं। काल पुरुष की कुंडली में केतु दसम भाव में बैठे थे। दसम भाव कर्म भाव यानी जॉब का घर में बैठे थे, जिसका भी शुभ स्थिति में बैठे हैं, शुभ फल दे रहे थे तो उन्हें करियर में दिन प्रतिदिन उन्नति हो रही थी। अगर खराब भाव में बैठे हैं तो अप्रसन्न अवस्था में हो तो करियर हर समय ब्रेक देते हैं। केतु की पंचम दृष्टि धन भाव पर पड़ा, धन में ब्रेक दिया। जिस शुभ शुभ अवस्था में है, धन भाव में है, मालोमाल कर देते हैं। सप्तम चतुर्थ भाव में माँ से रिलेशन खराब किए, भूमि रिलेटेड काम में प्रॉब्लम दिए। दसम दृष्टि से विवाह स्थान पर पड़ा, विवाह में समस्या जिससे शुभ स्थिति में है, विवाह बहुत अच्छा चला। अब कन्या राशि में केतु भाग्य भाव में चर्चा करते हैं। भाग भाव में बैठकर भाग्य को सुधारेंगे, ईश्वर पर आस्था और विश्वास बढ़ती जाएगी। पंचम दृष्टि से हेल्थ की समस्या ठीक हो जाएगी। सप्तम, ऑनलाइन मार्केटिंग करने वाले के छोटा भाई बहन से रिलेशन अच्छा करेंगे। नवम दृष्टि से छठी भाव पर पड़ा, विद्यार्थी कंपटीशन निकालेंगे, सहयोग मिलेगी। कोई भी शत्रु को जीत पर जाएँगे जिसका अशुभ स्थिति में हो उन्हें परेशानी होगी। हार भाव, हर भाव में नकारात्मक परिणाम देंगे। अगर सकारात्मक स्थिति में हो तो शुभ भाव।